जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप लोग का फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग क्लास टेन का बायोलॉजी chapter-2 श्वसन, बायोलॉजी chapter-2 का श्वसन का नोट्स यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आता है इनसे एग्जाम में, और इस सभी नोट्स को पढ़ने के बाद आपका जो इस चैप्टर में पूरा जो टॉपिक होता है उसको कवर हो जाएगा, यानी पूरा का पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा इस चैप्टर में। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए, तभी आपका ये जो है पूरा सेशन होगा कंप्लीट, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए। चलिए इस वीडियो को शानदार तरीके से स्टार्ट करते हैं। चलिए देखते हैं पहला को, पहला टॉपिक से। तो पहला देखिए, देखिए श्वसन क्या होता है। श्वसन हर एक जीवों के लिए जो है, मानव के लिए या फिर जीव जंतु के लिए आवश्यक होता है। और श्वसन के बाद उसमें एक ऊर्जा रिलीज होता है, जिससे भोज्य पदार्थ का अणु विकसित होती है, ग्लूकोज के रूप में टूटते हैं six six H twelve O six के रूप में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, शरीर को पोषण के साथ ऑक्सीजन की भी जरूरत होती है, ठीक है। यानी इसका कहने का मतलब हुआ कि शरीर को पोषण के कहने का मतलब हुआ कि शरीर को पोषण के साथ यानी खाने का साथ, खाद्य पदार्थ को खाने के बाद उसको जो श्वसन की क्रिया की जरूरत होती है, ठीक है। और आगे देखें तो दूसरा पॉइंट है कि शरीर को ऑक्सीजन श्वसन के द्वारा प्राप्त होता है, और ये शरीर को जो ऑक्सीजन प्राप्त होता है किसके द्वारा, श्वसन के द्वारा, ठीक है। यहाँ समझ गए, तो आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, पचे हुए भोज्य पदार्थों से ऊर्जा का उत्पादन भोजन अणुओं के ऑक्सीकरण के द्वारा होता है, ठीक है। यानी पचा हुआ जो भोजन होता है उसका पदार्थ ऊर्जा का उत्पादन कैसे करता है, यानी ऊर्जा कैसे रिलीज करता है, तो भोजन के अणु जो है ऑक्सीकरण करके, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण करके उससे ऊर्जा विकसित करता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि भोजन अणुओं में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण दो परिस्थिति में होता है। पहला होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, दूसरा होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहला है वायवीय श्वसन, यानी वायवीय, वायवीय जो होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, ठीक है, इसीलिए इसे वायवीय श्वसन कहते हैं। और देखिए ये था आपका अवायवीय श्वसन जो ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में होता है, और वायवीय श्वसन जो होता है ऑक्सीजन के उपस्थिति में, यानी ऑक्सीजन के मौजूदगी में होता है वायवीय श्वसन, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखें तो बृहत रूप से श्वसन उन सभी क्रियाओं का सम्मिलित रूप है जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा का उत्पादन होता है। यानी माने तो श्वसन उन सभी क्रिया कार्यकलाप का सम्मिलित रूप है जिनके द्वारा शरीर में ऊर्जा का उत्पादन होता है, यानी ऊर्जा का जि, जिस जिसके द्वारा ऊर्जा का निर्माण होता है, तो वही तो आपका श्वसन कहलाता है, ठीक है। और देखिए जैव ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिका मुख्यतः ग्लूकोज को उपयोग करती है, ठीक है। अतः ग्लूकोज को कोशिकीय श्वसन यानी कोशिकीय ईंधन कहते हैं, कोशिकीय ईंधन। यहाँ से आपका एग्जाम में आ जाता है ये क्वेश्चन कि कोशिकीय ईंधन किसे कहते हैं, तो आपका आंसर आएगा कि ग्लूकोज को।
तो श्वसन का क्रिया का एक समीकरण नीचे दिया गया है, तो आप लोग देखिए, सबसे पहले देखिए carbohydrate C six H twelve O six plus C C O two, ठीक है। और उसके बाद एंजाइम में या विशिष्ट एंजाइम में टूटकर बनता है six C O two plus six H two O plus ऊर्जा, ठीक है, यहाँ देख लिए। इसके बाद देखिए उपोत उत्पाद, यानी ये जब अभिक्रिया करता है तो इसके कारण जो भी पदार्थ बनता है तो कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल बनता है, ठीक है, और ऊर्जा भी कुछ मात्रा में बनता है। तो चलिए आगे की ओर देखते हैं। आगे देखिए आपका श्वसन का परिभाषा देखेंगे। क्या देखेंगे? श्वसन का परिभाषा, ठीक है। चलिए देखते हैं। श्वसन वैसी क्रियाओं के सम्मिलित रूप को कहते हैं जिसमें, जिससे बाहरी वातावरण से ऑक्सीजन ग्रहण कर शरीर की कोशिकाओं में पहुंचाया जाता है, जहां इसका उपयोग कोशिकीय ईंधन का ऑक्सीकरण कई चरणों में विशिष्ट एंजाइमों की उपस्थिति में करके जैव ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। और आगे देखें तो देखिए उत्पादन किया जाता है तथा इस क्रिया से उत्पन्न CO2 को फिर कोशिका से क्या किया जाता है, शरीर के बाहर निकाल दिया जाता है। तो यही तो आपका श्वसन का परिभाषा हो सकता है। चलिए अब देखेंगे वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन की प्रक्रिया का फुल डिटेल। तो अवायवीय श्वसन देखिए, अवायवीय श्वसन यह क्रिया कोशिका द्रव्य में होती है, ठीक है। अवायवीय श्वसन कहाँ होती है? कोशिका द्रव्य में। इसके अंतर्गत ग्लूकोज का आंशिक विखंडन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है, यानी अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज का आंशिक विखंडन करता है। आगे इस क्रिया के द्वारा एक अणु ग्लूकोज से दो पायरुवेट, दो अणु पायरुवेट का निर्माण होता है, यानी एक अणु ग्लूकोज यानी जो ग्लूकोज का एक अणु होता है उससे दो अणु पायरुवेट का निर्माण होता है, ठीक है। प्रत्येक चरण एंजाइम के द्वारा होता है। जो अवायवीय श्वसन में जो प्रत्येक चरण होता है तो उस किसके द्वारा, तो एंजाइम्स के द्वारा। पायरुवेट ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इथेनॉल एवं CO2 में यानी कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। यह क्रिया क्या कहलाता है, किण्वन कहलाती है। यहाँ देखिए किण्वन कहलाती है, इसको याद रखिएगा, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं।
तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। चलिए शुरू से देखते हैं यहाँ से। इस क्रिया में ऊर्जा का छोटा भाग मुक्त होता है, यानी अवायवीय श्वसन में ऊर्जा का जो छोटा भाग मुक्त होता है। अब आया एक लैक्टिक अम्ल, तो ये क्या होता है दोस्त? तो लैक्टिक अम्ल को देखते हैं। देखिए यह
सबसे पहले देखिए यहाँ पर लैक्टिक अम्ल के संचय से बहुत ज़्यादा चलने या दौड़ने पर हमारी मांसपेशियां में ऐंठन होती है। तो आपका एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि किस अम्ल के कारण हमारी मांसपेशियां में चलने से ऐंठन होती है, तो किसका आंसर आएगा क्या होगा, लैक्टिक अम्ल। चलिए अब अवायवीय श्वसन को देखने के बाद हम लोग देखेंगे वायवीय श्वसन के बारे में, ठीक है। तो वायवीय श्वसन देखते हैं। देखिए यह क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। वायवीय श्वसन जो है क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है। और आगे देखिए तीन कार्बन वाले पायरुवेट अणु विखंडित होकर तीन CO2 के अणु बनाते हैं, ठीक है।
अगला देखिए एटीपी। एटीपी के विखंडन से जो ऊर्जा मिलती है उससे जैव क्रियाओं का संचालित होती है। एटीपी क्या है? एडिनोसाइट ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। और अब आया बात कि वायवीय एवं अवायवीय श्वसन में अंतर। तो देखिए वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, जबकि अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। वायवीय श्वसन का प्रथम भाग यानी प्रथम चरण कोशिका द्रव एवं द्वितीय चरण माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, जबकि अवायवीय श्वसन की पूरी जो क्रिया होती है कोशिका द्रव में होती है। और कुछ निम्नलिखित उत्तर और है कि तुलना तुलनात्मक कि वायवीय श्वसन को अवायवीय वायवीय श्वसन में अवायवीय श्वसन की तुलना में बहुत ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है। चलिए आगे की नोट्स देखते हैं। आगे में है पौधों का श्वसन। पौधों में श्वसन यानी पौध पेड़ पौधा में श्वसन किस प्रकार होता है? तो पौधों में श्वसन गैसों का आदान प्रदान विसरण क्रिया द्वारा होता है। पौधों में श्वसन जो है गैसों का आदान प्रदान विसरण क्रिया के द्वारा होता है, ठीक है। पौधों में ऑक्सीजन वायु पत्तियों के रंध्रों, वातरंध्रों अंदर कोशिकीय स्थान स्थान द्वारा प्रवेश करती है। यानी पौधों में ऑक्सीजन युक्त जो वायु होता है पत्ती के रंध्र यानी स्टोमाटा, वातरंध्र, अंतरकोशिकीय स्थान से प्रवेश करता है उसमें। आगे पौधा मूल रोम से जड़ तना ऑक्सीजन युक्त ग्रहण करते हैं एवं CO2 को छोड़ देते हैं। चलिए आगे देखते हैं। पौधों मूल रोम से जड़ तना ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और CO2 को छोड़ते हैं। यहाँ तक देखे थे। अब हम लोग पढ़ेंगे पौधों में श्वसन जंतुओं से भिन्न होती है किस प्रकार। पौधों में प्रत्येक भाग अर्थात जड़, तना, पत्ती एवं सभी में होता है अलग अलग श्वसन, जबकि जंतुओं में इस प्रकार नहीं होता, ठीक है। जंतु में श्वसन परिवहन से होता है जबकि पौधों में नहीं होता है। अगला, पौधों में जंतुओं की अपेक्षा श्वसन की क्रिया जो होती है धीमी होती है, ठीक है। और आगे पढ़ते हैं हम लोग दोस्तों, आगे क्या है, जंतुओं में गैसों का आदान प्रदान। तो एक कोशिकीय जीव अमीबा तथा पैरामीशियम गैसों का आदान प्रदान कोशिका झिल्ली के विसरण क्रिया से द्वारा होता है, ठीक है। यानी एक कोशिकीय जीव अमीबा एवं पैरामीशियम जो जीव होता है उसमें गैसों का आदान प्रदान कोशिका झिल्ली के द्वारा विसरण क्रिया से होता है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। जैसे कि जंतुओं में तीन प्रकार के श्वसन अंग होते हैं। पहला है श्वास नली, ट्रेकिया, गिल्स, फेफड़ा, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
तो चलिए अब तीनों को बारी बारी से पढ़ते हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे श्वास नली यानी ट्रेकिया के बारे में। तो देखिए यह कहाँ पर पाया जाता है और किसमें, यह टिड्डा एवं तिलचट्टा में पाया जाता है, यानी ट्रेकिया एवं श्वास नली टिड्डा और तिलचट्टा में पाया जाता है। आगे है, कीटों में हीमोग्लोबिन नहीं होती है, इसीलिए गैसों का आदान प्रदान रक्त के माध्यम से नहीं होती है, ठीक है। कीट में जो होता है उसके शरीर में हीमोग्लोबिन की जो एकदम पूर, पूरा का पूरा नहीं होता है, इसीलिए कीट में जो है रक्त के माध्यम से उसका जो है परिवहन नहीं होता है, ठीक है।
अब हम ट्रेकिया के बाद पढ़ेंगे गिल्स के बारे में। तो गिल्स देखिए, विशेष प्रकार के श्वसन अंग है। गिल्स जो है विशेष प्रकार के श्वसन अंग है जो जल में घुलित ऑक्सीजन का उपयोग श्वसन के लिए करते हैं। यानी जैसे कि मछलियों मछलियों में गिल्स का प्रयोग से होता है श्वसन। प्रत्येक मछली में दो गिल्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए हर गिल्स एक चपटी थैली में स्थित होता है जिसे गिल कोष्ठ कहते हैं। ये आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न में भी आ सकता है, ठीक है। हर गिल्स एक चपटी थैली में स्थित होता है जिसे कहते हैं गिल कोष्ठ। आगे, कुछ अकशेरुकी जलीय जंतुओं जैसे झींगा एवं सीप में जलीय श्वसन गिल्स द्वारा होता है, ठीक है। तो ये रहा गिल्स के बारे में। अब हम लोग फेफड़ा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। फेफड़ा, मेंढक में फेफड़ा के अतिरिक्त त्वचा तथा मुख ग्रसनी से भी श्वसन होता है। मेंढक जो होता है जब पानी में रहता है तो लेता है, श्वसन करता है, और जब यहाँ जमीन पर रहता है तो श्वसन करता है त्वचा से, ठीक है। और आगे, पक्षी एवं मनुष्य में श्वसन केवल फेफड़ों द्वारा होता है। पक्षियों एवं मनुष्य में जो श्वसन होता है सिर्फ होता है, सिर्फ तो सिर्फ होता है आपका फेफड़ा के द्वारा, ठीक है। चलिए अब श्वसन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, मानव का श्वसन तंत्र। देखिए मानव श्वसन तंत्र, ठीक है दोस्तों। देखिए स्टार्ट करते हैं। श्वसन अंग पहले देखेंगे किसको कहते हैं। मनुष्य में नासिका छिद्र, स्वर यंत्र यानी लेरिक्स, श्वास नली यानी ट्रेकिया तथा फेफड़ा मिलकर श्वसन अंग कहलाते हैं। यानी चार चार को मिलकर एक श्वसन अंग का निर्माण करता है। नासिका बेस्म की दीवार टेढ़ी मेढ़ी घुमावदार प्लेट की तरह होती है जिसे कांची कहते हैं। क्या कहते हैं? कांची। आगे, फेफड़ा मनुष्य के वक्ष गुहा में स्थित होते हैं। ये इसका यहाँ से आ सकता है कि फेफड़ा कहाँ स्थित होता है, तो मनुष्य के वक्ष गुहा में, ठीक है। देखिए आगे, प्लूरल गुहा के चारों ओर प्लूरल मेम्ब्रेन का आवरण होता है जिसे पेराइटल प्लूरा कहते हैं। क्या कहते हैं? पेराइटल प्लूरा। आगे, फेफड़े एवं प्लूरा के बीच म्यूकस जैसा चिकना पदार्थ पाया जाता है, ठीक है। अब श्वसन क्रिया को देख लेते हैं। प्रश्वास, वैसा श्वसन जिसमें हवा नासिका से फेफड़े तक पहुंचती है, जहां इसका ऑक्सीजन फेफड़े की दीवार में स्थित रक्त कोशिका में चला जाता है, तो उसे कहते हैं प्रश्वास। देखिए श्वसन दो प्रकार के, पहला होता है प्रश्वास और दूसरा होता है उच्च श्वास। क्या होता है? उच्च श्वास। और जब यह दोनों मिल जाएगा तो बन जाएगा आपका श्वासोच्छ्वास, ठीक है। देखिए श्वसन की दो अवस्थाएं प्रश्वास एवं उच्छ्वास मिलकर श्वासोच्छ्वास बनाते हैं। क्या बनाते हैं? श्वास, श्वासोच्छ्वास, ठीक है। इतना मिलकर श्वासोच्छ्वास बनाते हैं। तो उम्मीद करते हैं यह लेक्चर वीडियो यहाँ से नोट्स आप लिख सकते हैं, और उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छी लगी। तो वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को, इस वीडियो को एक बार लाइक कीजिए और शेयर करने की जिम्मेदारी आपको रखते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। इसी तरह पढ़ते रहिए, समझते रहिए।